इसका मतलब है कि आप जल्दी में हैं।
It means you're in a big rush.
इसका मतलब है कि आप बहुत जल्दबाजी में हैं। खैर, आपको समझना चाहिए कि इसके कई पहलू हैं,
But these terminologies,
मगर ये शब्द किसी और समय से आए हैं। पहली नज़र में प्यार होना, आप इसी की बात कर रहे हैं, है ना?
love is
पहली नज़र का प्रेम उस समय बहुत आम था जब
the opposite genders
लड़के लड़कियाँ रोज रोज एक दूसरे को नहीं देख पाते थे। आप किसी लड़की को तभी देख पाते थे जब वो, मैं इंग्लिश सीन की बात कर रहा हूँ, जब लड़की अपने माँ बाप के साथ घोड़ा गाड़ी में चढ़ती थी, आप बस यूँ देख रहे थे और उसने आपको देखा, बुम, बिजली गिर गई। अभी लड़कियाँ आपके साथ चल रही हैं, बात कर रही हैं, पढ़ रही हैं। अब इसमें समय लगेगा और समय लगना अच्छी बात है। जितना ज्यादा समय लगे उतना अच्छा है। तो इस तरह के शब्द पहले के समय से आए हैं जब लड़के लड़कियाँ साथ नहीं हुआ करते थे। पहली लड़की जो आपने देखी, बूम। तो आप किसी खास व्यक्ति के प्रति आकर्षित हो सकते हैं, वो एक अलग बात है, मगर ये चीजें मूल रूप से एक्सपोजर की कमी के कारण हैं। अगर पर्याप्त एक्सपोजर हो तो आप ध्यान से किसी को परखेंगे और इसी तरह किसी पर फिदा नहीं हो जाएँगे। आप अपना समय लेंगे और ये अच्छी बात है। ये अच्छी बात है कि आप मजबूत रिश्ते बनाने के लिए समय लेते हैं जो लंबे समय तक चले।
and see, you make a relationship
देखिए, आप जीवन में कोई रिश्ता इसलिए बनाते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं आपको लगता है कि एक से बेहतर दो हैं, है ना?
somewhere you
आपके लिए एक से बेहतर दो हो सकता है, मगर आप उस रिश्ते में दुख का कारण हो सकते हैं। हाँ? तो इससे पहले कि आप अपने जीवन में कोई गंभीर रिश्ता बनाएँ, सबसे पहले आप इसे देखें, क्या ये दुनिया में हर चीज के लिए ठीक है? क्योंकि युवावस्था समय है इसका विकास करने का। जीने की जल्दबाजी में मत रहिए, जीने की जल्दबाजी मत कीजिए, अभी बढ़ने का समय है। तमिलनाडु में, दक्षिण भारत में किसानों के पास एक तरह की समझ होती है, खासकर आम के किसानों के पास। अगर आप आम का पौधा लगाते हैं तो 12-14 महीने के अंदर मौसम आने पर उसमें बौर आ जाएगी।
but You will see farmer will go
मगर आप देखेंगे कि किसान सभी फूलों को तोड़ देता है, क्योंकि अगर आप उसमें फल आने देंगे तो उसमें एक या दो फल आ जाएँगे पहले मौसम में ही। लेकिन अगर आपने ऐसा किया तो वो पेड़ कभी पूरी तरह से विकसित नहीं होगा। इसलिए पहले तीन साल सभी फूल तोड़ दिए जाते हैं। जब वो पेड़ काफी मजबूत हो जाता है तभी उसमें फल आने दिए जाते हैं। तो बढ़ने का एक समय होता है और जीने का एक समय होता है। अगर आप बहुत जल्दी जीने की कोशिश करेंगे तो आप देखेंगे कि विकास नहीं होगा, क्योंकि विकास एक खास समय पर बहुत आसानी से होता है। बाद में ऐसा नहीं है कि यह हो नहीं सकता, मगर यह अधिक मुश्किल होगा क्योंकि जीवन आपको कई अलग-अलग रूपों में उलझा देगा। इसलिए जब आप जवान हैं और पढ़ रहे हैं, यह हर स्तर पर बढ़ने का समय है। शरीर, मन, भावना, ऊर्जा, हर स्तर पर आपको अपना अधिकतम विकास करना चाहिए। उसके बाद जीने की कोशिश कीजिए। अगर आप बहुत जल्दी जीने की कोशिश करेंगे तो आपके पास ज्यादा कुछ नहीं होगा। अगर आपके पास ज्यादा कुछ नहीं है तो वो व्यक्ति जिसके साथ आपके रिश्ते हैं, अगर उसने अच्छा विकास कर लिया तो वो आपकी ओर देखकर सोचेगी कि मैं इसके साथ क्यों फंस गई।
Yes. <laughs>